नमस्कार मित्रो मैं सेकर सिंग राना मची सहर जवनपूर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटूब चैनल केस बायफ्लाक में दोस्तों आज का वीडियो सुट करने का मस्रब दिये है कि आज हमारे टैंकों का उनिस्वा दिन है कल्चर स्टार्ट हुए अमोनिय तो हमारा 15 दिन जीरो हो गया था लेकिन आज कुछ मेंटेनेंस देखा जाए कि आज का अपडेट क्या है तो कुछ लोग भी बोल रहे थे कि सामने टेस्ट करके बताईए अमोनिया आपको लग रहा था कि कहीं दूसरी दिना का पानी हमें टेस्ट करके रखा हुआ था पीस अगर जादा दिन चलाना चाहते हैं अपनी तो खुड़ा कम कम टेस्ट करिए सवा एमल या डाई एमल भी परिए दो बून में ही काम हो जाएगा तो मैं धाई अमल सवा दो आपको सवा एमल लेके यह बोटल नंबर एक है अमोनिया की इससे दो बून अब बोटल नंबर एक से फिर बोटल नंबर दो से दो बून अज़ा करने से होता कुछ नहीं टेस्ट हो ही आएगा रिजल्ट हो ही आएगा बस यह है कि आपका किट जो है कुछ ज्यादा टेस्ट कर लेगी तो आसा जो लोग पहते हैं पांच मिट लगेगा इसको सेटल हो वसी एक में आ जाएगा एक में फिर इसका कुछ नहीं होगा चलिए तब तक बात हो जाए आप से जो जो बैट करें कि मुश्किल है मुश्किल है डरा रहे हैं लोगों को ऐसी कोई बात नहीं है बहुत ही आसान है बस आप वाटर पैरामीटर ठीक करिए और कल्चर आपका बढ़ियां से होगा प्रोबाइटिक कोई सा भी उसके लिए सब सही है मैं तो जेपी सिंग का यूज कर रहा हूं उसमें कोई प्राब्लम नहीं है और आज जो निस्वा दिन है मस्नियां विल्कुल सही है 20 ग्राम कोई-कोई तो 20 ग्राम की हो गई है लेकिन अब दस ग्राम बार ग्राम आ रहा है तीडियेश हमने वाटर प्रिप्रेशन करते टाइम अठारा सो रखा था आज का टीडियेश अगर आपको दिखाए तो कि इसका साढ़ें अठारा सोहे करीब मैंटे सोες करें मिल करए जण कोई दिक्कत नहीं तो कि और यहρूहय पानी भेंद होगा नहीं और स्टिजब करेंrr थोड़ा सा टाइम लेता है यह से लुकने में एट आ रहा है इसका और इसका भी लगवग एट ही 7.9 आ रहा है पानी बिलकुछ सही है तीडियस हमारे यहां का राण बोर्विल का पानी जो है वह उसका टीडियस अधाइस है और पी एच एट पॉइंट वन से टू है एट पॉइंट वन तो हमें चूने की विज़रोत नहीं पड़ती वाटर करते टाइम हमें चूना नहीं डाला था पीए बढ़ाने के लिए मेरा वैसे ही मेंटेन था और टीडियस बढ़ाने के लिए 10 किलो 10 किलो 12 किलो खड़ा नमग जो कच्चा नमग जिसको बूलते हैं खड़ा नमग आता है बिना आयोडीन वाला उसको यूस किया था इसके बाद से चल रहा है मेरा कपुछ सही है कोई दिक् लगबग 2-3 मिनट हो गया है देखा है यह रिजल्ट अपना अमोनिया लेवल की बात करें तो आज फीडिंग हो भी हो भीच की है क्योंकि फीडिंग करने के बाद हो सकता है थोड़ा सा अमोनिया लेवल बढ़ता है लेकिन अब देखे अगर आपको प्रता होगा तो सबकुत सही है अब तक 18-19 दिन हो गया नात्रिफाइं बैक्टिरिया भी अक्टिवेट हो जाएगा फिर इसके बाद कोई प्राबम मही आने वाली है कल्चर चलेगा फर्सक्लास और तो कोई प्राबम मही आने वाली है इसमें इसका टैंक नमबर वन का तो जीरो है अमोनिय इसका अमोनिया लेवल क्या है कि दोनों टैंकों में हमको लग रहा है कि वही डिजल्ट है दोनों में जीरो से 0.25 की पीच में ही रहा है इसका भी वही है थोड़ा सा टाइम लेगा इसके बाद अपने जो ट्रेजिशनल पांड है उसमें इसमें सोचना है तीन चार अगर जमीन देखेंगे कल्कुएट करेंगे अगर चार टैंक आ जाए तो सिमेंटे टैंक इसके बाद बनाएंगे और जिनको सीखना है भाई मेरे यहां फ्री है एकदम जो लोग इतना पै एक महान भाव का हम वीडियो देख रहे थे वह भूल रहे थे कि भाई अगर आपको इंगलिस नहीं आ रही तो आप वायप नहीं कर सकते यार क्या महान आत्मा हुआ यह तो पता है कि आप जैसा एक्सपर्ट कोई नहीं है क्योंकि आपने 20 दिन में मस्लियां को जो है पंग कोई दूस्तिं का वीडियो लाइब लाएंगे आपके लिए जिनको सीखना है वो कोई दिकत नहीं है अराम से आ जाए हमारे एंग बिल्कुल फ्री है बिल्कुल सीखिये कि कोई भी अपने अपको इस्पर्ट नहीं सब सीखी रहा है लेकिन किसी से कम जानकारी यहां नहीं मिलेगी सबको यहां से कुछ न कुछ बहुत अच्छे तरीके से और फिर ही मिलेगी चलिए इसी बात से अपनी और यह यह दिखा दें आपको इसका भी इरिजन आगे अलग है यह भी जीरो ही है अगर आप देखेंगे तो इसका भी जीरो है कि दोनों टैंक फर्स क्लास चल रही है मुलाइसिस भी हमने बहुत ज्यादा यूज नहीं किया करीब आज तक 15 अमने इस दिनों में दोनों टैंकों में करीब है तीन-तीन सव ग्राम यूज भी उसके वाद से तीन दिन से तीन दिन पहले मतला पंदर को जब टेस्ट की थे उस खूँ कोई दिककत नहीं आएगी टैंको में मश्रीयों को ना टैंको जो वाग भी वणिया बना है कोई दिककत नहीं है है ठीक है दोस्तों आप से बिद्या लेते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो जनकारी चीक लगी हो तो चैनल को सब्झत्राइब करे और वीडियो क को सेयर करें इनके अगले वीडियो में बाई बाई